आज मैं अपने संगीत और शादी का लहंगा सेलेक्ट करने रॉबिन के साथ आई हूँ, क्योंकि इनका सिलेक्शन तो मायने रखता है और मैंने और रॉबिन ने अपने संगीत में बहुत सारा डांस किया और ठुमके लगाए। अगर आपको जानना है कि ये किसका संगीत है तो आपको व्लॉग पूरा देखना पड़ेगा। तो चलो शुरू से स्टार्ट करते हैं। सो, जय श्री राम दोस्तों मैं निकल चुकी हूँ रायपुर से सीधा इंदौर की ओर क्योंकि वहाँ मुझे शादी अटेंड करनी है। अब यह मेरी शादी है या किसकी शादी है ये देखने के लिए आपको तो पूरा व्लॉग देखना पड़ेगा। और मैं आपको बता रही हूँ कि देखो यहाँ मैं तो जा ही रही हूँ एयरपोर्ट और मेरे साथ साथ कोई और भी एक्साइटेड है बहुत ज़्यादा जाने के लिए मेरी चार्ली। इसको मेरे को एयरपोर्ट छोड़ने जाना है ये इतना ज़्यादा एक्साइटेड है आप देखो कितना ज़्यादा कुदक रही है कि मुझे भी जाना है मुझे भी जाना है मुझे भी जाना है। तो हम लोगों ने फाइनली डिसाइड किया कि हम चार्ली को भी अपने साथ लेकर जाएँगे एयरपोर्ट तक। तो एयरपोर्ट पे मुझे मेरे भाई लोगों ने छोड़ के तो चले गया, पर यहाँ पर मेरे साथ हो गई ऐसी मिस्टेक। मैं 10 जुलाई को पहुँच गई थी और टिकट 11 जुलाई की कर ली थी मैंने। इतनी बड़ी भूल आप कभी मत करना। मेरे साथ तो ये हुआ कि वहाँ मुझे लोगों ने पहचान लिया तो ज़्यादा पैसे नहीं लगे, लेकिन आप सबके बहुत पैसे लग जाते हैं और लगेंगे। मैं इतनी बुद्धू कैसे हो सकती हूँ? फिर रॉबिन मुझे लेने आ गए थे और मैं और रॉबिन निकल गए थे लहंगे के लिए, क्योंकि भाई संगीत और शादी में मुझे दिखना था सबसे प्यारा तो मैं आ गई थी लहंगे की शॉपिंग करने के लिए। अब मैं ही बस प्यारी दिखूँ ऐसा तो हो नहीं सकता, मेरे पति जी भी बहुत प्यारे दिखे, इसलिए हम आ गए थे उनके कुर्ते के सिलेक्शन के लिए। और मैं आपको बता दूँ यहाँ पे कुर्ते के सिलेक्शन तो बहुत अच्छे अच्छे हो रहे थे, बहुत ही प्यारे प्यारे लग रहे थे। बट बात ये आ रही थी कि ट्वेंटी फोर आवर्स में कौन अच्छे से कुर्ता हमारा रेडी करता है, और इंदौर में ये लोग अवेलेबल है जो ट्वेंटी फोर आवर्स में आपका कुर्ता, आपके ड्रेसेस रेडी कर देते हैं। यहाँ रॉबिन मुझे बता रहे थे क्या मैं ब्लैक पहनूँ या स्काई ब्लू पहनूँ। मेरा दिल अंदर अंदर कह रहा था आप तो ब्लैक पहनो, क्योंकि संगीत में मैं भी ब्लैक पहनने वाली हूँ। अब एक साथ मैचिंग मैचिंग करते हैं तो मज़ा तो आता ही है ना। वैसे मैं रॉबिन को ये चीज़ बोल नहीं रही थी, बस बोल रही थी कि आपको जो अच्छा लगता है आप वो पहनो। फिर उन्होंने ये वाइट कलर वाला कुर्ता ट्राई किया। पर्सनली बोलूँ तो ये मुझे अच्छा तो लगा, पर ये दूल्हे वाला वाइब दे रहा था तो उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा था। मैंने इनको बोल दिया कि ये तो आप निकाल ही दो। फिर आई इस ब्लैक कुर्ते की बारी, ओहो कितने स्मार्ट दिख रहे थे वो। फिर हम आ गए नेल्स एक्सटेंशन के लिए। हम लड़कियों को सुंदर दिखने के लिए क्या क्या करना पड़ता है ना। सोनू भैया क्या बोल रहे हैं सुनो।
तेरा।
मेरा? आप सोनू भैया का भी नेल एक्सटेंशन कर दो।
सोचना पड़ेगा इसके लिए कुछ।
<laughs> हाँ कोई वीडियो सोचो। नेल एक्सटेंशन को करवाने के लिए पूरे दो घंटे लगते हैं और नेल एक्सटेंशन करवाने के बाद मैं तुरंत होटल पहुंच गई और यहाँ कामयाबी मान ही नहीं रही थी। इसको करना था डांस, मुझे भी डांस प्रैक्टिस वैसे करनी ही थी संगीत के लिए, तो मैंने और कामयाबी ने दो चार ठुमके लगा लगा के प्रैक्टिस कर ही ली। अब रॉबिन आ गए थे मुझे लेने के लिए। देखो मैं कितनी प्रीटी प्रीटी लग रही हूँ ना। कामयाबी को हम उसके घर छोड़ देंगे और उसके बाद यहाँ से हम लोकेशन की ओर जाएंगे। इंदौर से काफ़ी दूर था लोकेशन, सेठ जी ने वाड़ी करके। तो मैं और रॉबिन निकल गए थे। मैं रॉबिन को बोल रही थी चलो देखो मेरी मेहंदी कैसी लग रही है। रॉबिन ने बोला वाह कितनी सुंदर मेहंदी है।
और उनको मेरी मेहंदी अच्छी लगी। मैं आपको बता दूं, मुझे मेहंदी से बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है, इसलिए मैं हमेशा थोड़ा सा मेहंदी लगाती हूँ। हम लोकेशन में पहुँच चुके थे और ये मेरी मेकअप वाली दीदी आ गई थी। मुझे मेकअप उतना अच्छे से करने आता नहीं और मैं घर की बहू हूँ तो मुझे सुंदर तो दिखना बनता है ना यार, इसलिए मैंने मेकअप वाली दीदी को बुला लिया। इन्होंने मुझे फटाफट फटाफट रेडी कर दिया। ओ भाई, ये तो बहुत ही कम टाइम लिया इन्होंने। फिर फटाफट से रेडी होकर मैं तुरंत स्टेज के पास आ गई, क्योंकि मेरे ससुराल वालों ने मुझे तीन से चार बार बुला लिया था। ज़्यादा लेट करती तो डांट पड़ जाती। यहाँ भाभियों की परफॉर्मेंस चल रही है। ये सारी मेरी बड़ी भाभियाँ हैं और ये सब मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार भी करती हैं। बहुत प्यारा सा इन्होंने एक डांस परफॉर्मेंस दिया। देखो पूजा भाभी को क्या अच्छे से डांस कर रही है और मेघा भाभी तो मेरी फेवरेट है। यहाँ पर लवीश की नज़रें मुझसे हटी नहीं थी, आप सबकी नज़रें भी मुझसे नहीं हटेगी, मैं इतनी ब्यूटीफुल जो दिख रही थी। फिर बारी आई रोमिल की और उन्होंने भी ओ मुंडा कुकड़ी कमाल दा ऐसे गाने में डांस कर लिया। और देखो लड़कों को कितने मज़े ले रहे हैं भाई, कितना डांस कर रहे हैं। रॉबिन को देखो, वो भी डांस कर रहे हैं। वैसे रॉबिन डांस करने में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं रहते। फिर आई मेरे नंदों की बारी। मेरे नंदों ने भी बहुत अच्छा डांस किया, ओ प्रिटी सी दुल्हनिया वाले सॉन्ग पे। फिर आई ब्राइड की बारी और ब्राइड ने भी काफ़ी अच्छा डांस किया। ओहो, मैंने आपको बताना तो भूल ही गई कि यहाँ पर सब लोग डांस कर रहे थे और वहाँ पर मेरी पेट पूजा चल रही थी, क्योंकि भाई सबसे पहले पेट पूजा, फिर है बाकी काम दूजा। चलो मैं आपको बता ही देती हूँ कि ये जो शादी है वो मेरी देवरानी की है। शादी से पहले ही मैं जेठानी बन चुकी हूँ और ये मेरी सासू माँ का परफॉर्मेंस हो रहा था, तो मैं खाना वाना छोड़ के दौड़े दौड़े चली आई। और उसके बाद डांस हो रहा था स्टेज पे, सारी की सारी फैमिली हम मस्ती में झूम रहे थे। हमारे घर इतनी प्यारी सी प्रिटी सी दुल्हनिया आने वाली थी। अब आप लोगों को दुल्हनिया भी दिखा देती हूँ कि बीच में जो पर्पल और वाइन कलर का पहने हुए हैं ना, वो दुल्हनिया है। और हम सब देवरानी जेठानी लोग हैं, हम पूरे टोटल छः देवरानी जेठानी हैं। यहाँ मैं अपना लहंगा गोल गोल घुमाकर आप सबको दिखा रही हूँ कि देखो मैं कितनी प्यारी दिख रही हूँ, लग रही हूँ ना प्यारी। अब बारी आई एक रोमांटिक सी डांस की और मैंने और रॉबिन ने ऐसे गोल गोल घूम के प्यारा सा एक रील बना दिया। अब भाई हम रीलर्स हैं तो एक तो वीडियो बनता ही है। फिर यहाँ पर देखो सब डांस कर रहे थे, मैंने और रॉबिन भी डांस कर रहे थे। इस डांस के लिए हम बिल्कुल प्रिपेयर नहीं थे। भैया भाभी सब रोमांटिकली डांस कर रहे थे और रॉबिन भी रोमांटिकली डांस कर रहे थे। इनकी इतनी कॉमेडी वीडियो देखने के बाद आप इनको रोमांस में देखोगे तो हंसी तो आएगी ही ना। देखो ओहो, वो बोल रहे थे बड़े ही सुंदर दिख रही हो। मैं बोली थैंक यू सो मच. यही सारी कन्वर्सेशन हमारी चल ही रही थी, तब तक कैमरामैन हमारी तरफ ही फोकस कर रहे थे। अब हैं ही इतने प्यारे कपल तो कैमरामैन फोकस तो करेंगे ही ना। और ये देखो मेरा लहंगा सुंदर लग रहा है ना। फंक्शन खत्म होने के बाद चिल मोड ऑन हो चुका था। ये है गुड्डी जीजी मेरी पहली ननद और वो है मोनिका जीजी मेरी दूसरी ननद। हम सब बोल रहे थे कि भाई साहब मज़ा तो बहुत आया और मेरी शादी में बहुत मज़ा आएगा। अगर आपको व्लॉग अच्छा लगा प्लीज़ जल्दी से फॉलो कर दो और लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, सीधा शादी की व्लॉग में।